अजे देवगुन इन दिनों अपनी फिल्म्स को लेकर खूब चर्चा में चाहे हुए हैं हाल ही में रिलीस हुई उनके फिल्म तोटल धमाल बॉक्स आफिस पर धमाके दार कमाई कर रही है आपको बता देएं कि इस फिल्म ने अब तक 140 करोड से उपर की कमाई कर ली है तोटल धमाल के बाद अपने फैंस को दो धमाके दार बायोपिक्स के साथ सर्प्राइस देने वाले हैं और अजे के फैंस के लिए फिल्म में काफी स्पेशल होगी तो कौन सी है ये फिल्म में इचली आपको बताते हैं पहली फिल्म है ताना जी ताना जी आजे देवगन की काफी बिग बजट फिल्म है इस फिल्म के लिए आजे काफी मेहनत भी कर रहे हैं यह फिल्म ताना जी माल सुरे की लाइफ पर बेस्ट होगी और इस फिल्म में आजे के साथ कई बड़े स्टार्स जैसे काजोल और सैफ अली खान भी में रोल्स में नज़राएंगे जहां सैफ इस फिल्म में विलन की रोल में आजे को टक कर देते नज़राएंगे वही काजोल इस फिल्म में आजे की वाइफ के रोल में दिखाई देंगी मही रिपोर्ट्स के मताबिक इस फिल्म में इन तीनों स्टार्स के अलावा कई वड़े स्टार्स जैसे अक्षय कुमार, एश्वर्या, राइबच्चन, सल्मान खान और सुनील शेटी के नाम भी सामने आ रहे हैं फिलाल अभी इन सभी नामों पर कोई भी ओफिशल कन्फरमेशन सामने नहीं आई है लेकिन अगर ऐसा होता है तो इन सभी स्टार्स को एक साथ स्क्रीन पर देखना आपके लिए वाकई में काफी मज़ेदार होका दूसरी बायोपिक है फुटबॉल कोच सयद अब्दुल रहीम की बायोपिक ताना जी के अलावा अजय फुटबॉल कोच सयद अब्दुल रहीम की बायोपिक में भी नजर आने वाले हैं ताना जी को पूरा करने के बाद अजे इस बायोपिक में काम शुरू कर देंगे और इस फिल्म में इंडियन फुटबॉल के गोल्डन पीरिट को दिखाया जाएगा आपको बता दें कि सायद अब्दुल रहीम 1950 से 1963 तक इंडियन फुटबॉल टीम के कोच और मैनेजर रहे थे और सायद अब्दुल रहीम के गाइडन्स में 1951 के एशिन गेम्स में भारत की जीत हुई थी और अजे की इस फिल्म की शूटिंग जून से शुरू हो जाएगी इसकी लोकेशन के लिए फिलहाल मुंबई को उलकाता है अधरबाद और दिल्ली को चुना गया है इसके अलावा कोशिश है कि शॉर्ट्स ओरिजिनल लोकेशन पर लिए जा सके इसके लिए फुटबॉल स्टेडियम के लिए भी अप्रोच किया जा सकता है तो अब अजे के फैंस आप उने इन दोनों फिल्मों में देखने के लिए कितने साथ एक्साइड़ हैं नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राइस ज़रूर शेयर करें इंडिया बॉलिवोड वाइरिल की रिपोर्ट